हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे the power technical channel में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं और सिखाने वाले हैं, अगर आपके डिश टीवी पर सिग्नल का प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि तीन सौ एक का एरर होता है, तीन सौ तीन का एरर होता है डिश टीवी में, तीन सौ एक का एरर होता है और तीन सौ दो का एरर होता है, वो क्यों आता है, तो आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट करने वाले हैं। और जैसे कि अगर आपके डिश में किसी भी तरीके की दिक्कत है, नो सिग्नल की दिक्कत है और तीन सौ एक जैसे कई एरर आते हैं दो तीन तरीके के, उनको आपने ठीक कैसे करना है, उनको पता कैसे करना है कि ये जो एरर है वो क्यों आ रहा है, किस वजह से आ रहा है, ये डिश से प्रॉब्लम है या कहने का मतलब डिश से ना होकर के बॉक्स से दिक्कत होती है, कई बार अडाप्टर से दिक्कत होती है। तो आज का ये जो वीडियो होने वाला है, ये जो वीडियो है ये डायरेक्ट कस्टमर के एंड पे शूट किया है और कस्टमर के एंड पे शूट करने के बाद में कहने का मतलब है यहाँ पर कोई वॉइस वहाँ पर रिकॉर्ड नहीं किया है, लेकिन डायरेक्टली मैं आपको अब इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि वहाँ पर मैंने कैसे ठीक किया उस कस्टमर का टीवी। तो कहने का मतलब है जब हम कस्टमर हैंड पे जाते हैं तो हमें कुछ नहीं पता होता है कि टीवी पर क्या दिक्कत है, लेकिन जाने के बाद में दो मिनट का टाइम होता है उसको ठीक करने का, पता चल जाता है हम लोगों को कि ये जैसे डिश का एंटीना में प्रॉब्लम है, या आप, आपकी केबल में दिक्कत है, या आपके सेट टॉप बॉक्स में दिक्कत है, या आपके अडेप्टर में दिक्कत है, या आपकी जो एडवांस सेटिंग्स होती है उसमें दिक्कत है। ये सारे मैंने जो पॉइंट बताए ये हमें चेक करना होता है, लेकिन हंड्रेड परसेंट सारे नहीं चेक करने होते। अगर किसी भी पॉइंट पे अगर ये प्रॉब्लम निकल जाती है कि आपकी प्रॉब्लम यहाँ से है, अगर वही चीज़ हम ठीक कर देते हैं तो हंड्रेड परसेंट सारी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाती है। तो आइए चलिए सिखाता हूँ और आपको मैं बताता हूँ आपकी प्रॉब्लम कैसे जो आ रही है उसे ठीक कैसे करना है, कैसे आप कर सकते हैं।
दोस्तों मैं आया हूँ कस्टमर एंड पे डायरेक्ट और ये वीडियो डायरेक्ट शूट हो रही है और यहाँ पर जो दिक्कत है तीन सौ एक सिग्नल not found. तो यहाँ पर जब मैं चेक करता हूँ इसको, इसके जो जैसे कि छोटा बॉक्स देख रहे हैं, इस साइज़ का अगर बॉक्स लग रहा है तो इस साइज़ के बॉक्स में बहुत ज़्यादा दिक्कत देखने को मिल जाती है तीन सौ एक की। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले जो कि आप ब्लू बटन देख रहे हैं S T V info sheet, और यहाँ पर आप देख रहे हैं इसका जो हेडलाइन लिखा आ रहा है सिग्नल not found तीन सौ एक का एरर डिश टीवी में। तो इसको ठीक कैसे करना है, आपने सबसे पहले ब्लू बटन दबाना है आपने, जैसे कि टीवी स्क्रीन पे भी आपको दिख रहा होगा S T V info sheet खोलने के लिए ब्लू बटन दबाना है आपने। तो इसमें इसको प्रेस करने के बाद में जैसे कि यहाँ पे प्रेस करते हैं, उसके बाद में इसमें येलो बटन प्रेस करना होता है, ठीक है जी। येलो बटन प्रेस करने से हमारे को ये चेक होता है, यहाँ पर transponder खुल जाते हैं। तो transponder खोलने के लिए येलो बटन जैसे हम प्रेस करते हैं तो यहाँ पर जो जो डॉट डॉट है येलो कलर का वो ग्रीन करने लग जाता है। इसमें आपने सभी में वेट करना है, वेट करना है कि इसमें क्या हमारे कुछ transponder ग्रीन हो रहे हैं या सारे ग्रीन रेड रह रहे हैं, सभी रेड रह रहे हैं। इसका मतलब क्या होता है, या तो आपकी केबल में दिक्कत है, कहीं से कट लगा है या गल गया है, और या तो आपका सेट टॉप बॉक्स से कोई ना कोई इश्यू है। तो इसको आपने क्या करना है, सबसे पहले एडवांस सेटिंग चेक करते हैं। मेन्यू बटन देख रहे हैं, आपके रिमोट में कहीं भी मेन्यू बटन दिखाई दे उसको आपने सेट टॉप बॉक्स के सामने होल्ड करके रखना है। जैसे कि मैं देखो दबाया हुआ हूँ और लाइट ब्लिंक कर रही है, और इसको आपने होल्ड करके रखना है और देखना कुछ ही सेकंड में अब टीवी स्क्रीन पे क्या एडवांस सेटिंग देखो खुल जाती है। फर्स्ट टाइम इंस्टॉलेशन है और यहाँ पर देख रहे हैं एस सी एस एट आ रहा है और कई बार किसी किसी का एस टी टू पे चलता है, ठीक है जी, एस टी टू या एस सी एस एट। और यहाँ पर आप देख रहे हैं एल एन बी पावर आपने चेक कर लेनी है, ऑन होनी चाहिए, बाकी यूनिवर्सल एल एन बी होनी चाहिए सिलेक्ट, और बाकी यहाँ पर देख रहे हैं एस सी एस एट रहना चाहिए। नॉर्थ के लोगों के लिए एस सी एस एट होता है और साउथ के लोगों के लिए एस टी टू होता है। I F I F mode जो देख रहे थे आप, इसमें आपने किसी भी कुछ नहीं करना है। आपने जो भी आपकी सैटेलाइट है एक एक बारी एस टी टू या एस सी एस एट पे ले जा करके सबसे नीचे सेव एंड स्कैन आपने कर देना है। अगर इन दोनों पे आपका करने के बावजूद भी अगर आपका टीवी नहीं चलता है तब आपने क्या करना है, एक चीज़ मैं आपको और बताऊँ। पहले यहाँ पे स्कैन हो जाता है, देखो कोई भी सिग्नल नहीं आया, कुछ भी नहीं है, देखो सब कुछ। वैसे मैंने यहाँ पे मीटर लगा के देखा था, सिग्नल प्रॉपर आ रहा है ऊपर से, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर मैंने अडेप्टर जो है देखो दो डिश टीवी के अडेप्टर मैंने लगाए हुए हैं। यहाँ पर जो प्रॉब्लम पहले ठीक की, दो अडेप्टर लगाने के बाद में यहाँ पर मैं कैसे चेक करता हूँ अपने dish TV setup box को। तो सबसे पहले मैंने जो चेक किया था डिश टीवी से सिग्नल एकदम प्रॉपर आ रहा है। अगर आपके पास जैसे मीटर नहीं है तो जो मैं कर रहा हूँ वो आपने चेक कर लेना है। सबसे पहले आपने अडेप्टर बदल करके देखना है, जो कि अगर आपके यहाँ पर डिश टीवी किसी नियर बाय में भी चल रहा हो, किसी आस पड़ोस के घर में भी अगर चल रहा है डिश टीवी, तो सबसे पहले तीन सौ एक के एरर में आपको अडेप्टर बदल के देखना है। देखो छोटे साइज़ के अडेप्टर हैं, ये वाले अडेप्टर बहुत जल्दी ख़राब हो जाते हैं और हो रहे हैं आजकल। और देखो ये वाला अडेप्टर जैसे ही मैंने बदला है, अब मेरा जो टीवी है ये चल जाना चाहिए, कस्टमर का जो टीवी है वो चल जाना चाहिए। अगर इसके बावजूद भी नहीं चलता है तो जो दूसरे सेटअप बॉक्स जैसे नियर बाय में किसी का सेटअप बॉक्स लगा हो अपने आस पड़ोस में, उसका सेटअप बॉक्स लगा करके देखें, उससे ये पता चलेगा दूसरा बॉक्स लगाने से कि आपकी जो केबल की लाइन है और जो डिश में सिग्नल है वो आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर सिग्नल नहीं आ रहा होगा तो उसका भी बॉक्स नहीं चलेगा, ठीक है जी। अगर सिग्नल आ रहा होगा तो उस जो बॉक्स लेके आए हैं आप वो चल जाएगा, और अडप्टर है वो भी आपको पता चल जाएगा कि वर्किंग है। तो कई बार हमारे बॉक्स में दिक्कत होती है ऐसे तीन सौ एक के एरर में। तो इसमें कई सारी दिक्कतें होती हैं, जैसे कि सैटेलाइट चेंज हो तब भी सिग्नल्स की दिक्कत होती है, या आपके एडवांस सेटिंग से जो भी कोई दिक्कत हो उससे भी कोई दिक्कत, मतलब तीन सौ एक का एरर आता है। और साथ ही जैसे कि एल एन बी पावर जो मैंने बताया था वो भी अगर ऑफ है तो भी आपका तीन सौ एक का एरर आएगा। आपका अडप्टर जो कि कुछ लोगों के आधे चांस आते हैं, आधे चांस नहीं आते हैं। कभी ऐसा होता है एक घंटे बाद चलता है, कभी कभी चल जाता है ठीक ठाक, कभी नहीं चलता है। तो आपको एक बारी अडप्टर बदल के देखना चाहिए। अडप्टर में जो एम्पियर होते हैं, कुछ जो पावर निकाल आउट करता है, उस पावर से जैसे फिक्स पावर नहीं दे पाता है बॉक्स को, तब भी सिग्नल फ्रीज होता है, ऐसे आधे चैनल आते हैं आधे चैनल नहीं आते हैं, ठीक है जी। ये चीज़ आपने ध्यान में रख लेनी है। बाकी आपका ये जो बॉक्स है ठीक हो जाएगा। पहले अडप्टर बदल के देखें, फिर सेटअप बॉक्स या आपका जो केबल है वो भी आपकी चेक हो जाएगी कि अगर ये दोनों चीज़ें ठीक है तो आपके डिश में हंड्रेड परसेंट प्रॉब्लम होगी।